एक कानून लाया गया था, that is senior citizen act 2007। इसके तहत सीनियर सिटीजनों को मेंटेनेंस एंड वेलफेयर कराने के लिए एक ऑब्जेक्ट रखा गया था, यानी कि अगर कोई senior citizen या फिर पेरेंट्स अपने बच्चों के द्वारा प्रताड़ित हो रहे हैं, उनको मेंटली, फिजिकली, इमोशनली टॉर्चर किया जा रहा है, उनका जो वेलबींग है, प्रोटेक्शन है, दैट इज अंडर थ्रेट, उस अवस्था में senior citizen कोर्ट में जा करके दरवाजा खटखटा सकते हैं, न्याय मांग सकते हैं। अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है या फिर कोई आपके पड़ोसी के साथ ऐसा कुछ हो रहा है तो आप उनको जरूर इस सलाह को दे सकते हो। ऑनरेबल कोर्ट यही एक्ट के अंडर ऑर्डर पास करते हुए पुत्र को अपने पिता के संपत्ति से बेदखल करते हुए सारे अधिकारों को खत्म करते हुए ये ऑर्डर को पास करे हैं, धक्का मार करके घर से बाहर निकालने का ऑर्डर। तो क्या हो गया था, क्या है इसका फैक्ट्स, आइए चलिए जान लेते हैं। पर उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर इसको शेयर कीजिएगा, क्योंकि सिंपल लैंग्वेज में कानूनी ज्ञान आम जनता को बताना यही हमारा पर्पस है। तो केस का नाम है Namdev and others versus state of Maharashtra and others. तो कहानी तो बड़ी लंबी है, पर छोटा करके बताऊं, पिता का उम्र हो रहा था 78 इयर्स, माता का उम्र हो रहा था 68 इयर्स। इस उम्र में अत्याचारित हो रहे थे। एक writ petition honourable Bombay high court के पास फाइल करी गई थी। Senior citizen ट्राइब्यूनल के पास एक एप्लीकेशन पहुंचा था, जहां पर माता-पिता के ऊपर उनके पुत्र और पुत्र वधू यानी कि डॉटर इन लॉ के द्वारा टॉर्चर किया जा रहा था। सिर्फ मेंटली इमोशनली नहीं, फिजिकल टॉर्चर किया जा रहा था, उनके ऊपर फिजिकल हैरेसमेंट असॉल्ट किया जा रहा था। ऐसे में पिता के द्वारा सेल्फ अक्वायर्ड प्रॉपर्टी का एक हिस्सा के ऊपर वो लोग इलीगली कब्जा कर लेते हैं और बेटा और बहू मिल करके वहां पर इस तरीके का तामझाम करने लगते हैं कि वो एब्सोल्युटली रहने लायक, इसी के साथ ही साथ माता पिता का सेफ्टी एंड सिक्योरिटी है उसके ऊपर एक थ्रेट बन गया था। कुछ ऐसे प्रकार से घर को इस्तेमाल करने बेटा और बहू लग जाते हैं। अभी इसी बीच में फादर को कोर्ट में जा करके बेटा कहते हैं स्विंडलर, ठग करने वाला जिनको कहा जाता है। एप्लीकेशन में तमाम एलिगेशन लगाया जाता है। इस बुजुर्ग उम्र में जहां पर बच्चों को पिता के सहारा बनना चाहिए था, पर यहां पर किया जा रहा था टॉर्चर। ऐसे में फादर कोर्ट को जाकर के बताते हैं कि उनका एक हार्ट सर्जरी होने वाला है, बाईपास सर्जरी, क्योंकि पिता एक हार्ट पेशेंट थे, कुछ फंड्स का कमी भी आ रहा था, ऑपरेशन को कंडक्ट करवाने में टाइम लग रहा था। तो इस तरीके के सर्कमस्टेंसेस में पिता के ऊपर ऊपर से टॉर्चर किया जाना उनको सहन नहीं हो रहा था। तो मेंटेनेंस ट्राइब्यूनल के पास जा करके अंडर सेक्शन 5 एक एप्लीकेशन लगाते हैं कि मेरे बेटा और पुत्र वधू से मुझे बचाया जाए, उनको मेरे सेल्फ अक्वायर्ड प्रॉपर्टी से बाहर निकलने के लिए ऑर्डर दिया जाए।
देखिए section 4 of Maintenance and Welfare of Parents and Senior Citizen Act 2007 में कहा गया है माता पिता अपने बच्चों से मेंटेनेंस के लिए कुछ बेसिक नीड जो होता है वो क्लेम कर सकते हैं। और यहीं पर सेक्शन 23 को भी मेंशन करना ज़रूरी हो जाता है। उसके तहत अगर आप कोई गिफ्ट डीड बना करके प्रॉपर्टी अपने बच्चों को ट्रांसफ़र कर चुके हो, वहाँ पर रिक्लेम करके आप प्रॉपर्टी को वापस भी मांग सकते हो अगर आपका ख्याल नहीं रखा जा रहा है तो। और यहीं पर ट्राइब्यूनल एप्लीकेशन को देखते हुए उस एप्लीकेशन को एक इविक्शन दावा यानी कि इविक्शन सूट के तहत ट्रीट करते हैं। बेटा को और बहू को संपत्ति से बाहर निकालने की ऑर्डर दिया जाता है। अपोजिट तरफ के वकील यानी कि बेटा का जो वकील है वो ये कहते हैं ट्राइब्यूनल के पास कोई ये पावर ही नहीं दिया गया है कि senior citizen Act के अंदर ये जो पर्टिकुलर एप्लीकेशन फाइल किया गया है इसको एक इविक्शन दावा के रूप में मान्यता दे करके सुनवाई करने का और डिसीजन पास करने का। ये आर्ग्यूमेंट सुन करके ऑनरेबल जज साहब ये कहते हैं यहाँ पर बेसिक नीड नहीं दिया जा रहा है, पेरेंट्स का जो सेफ्टी है, सिक्योरिटी है, उसके ऊपर एक थ्रेट आ गया है, उनको लगातार टॉर्चर किया जा रहा है, इमोशनली, फिजिकली, मेंटली डिफरेंट तरीके से हैरस किया जा रहा है। तो हम लोगों को यहाँ पर कोई भी नहीं रोक सकता है ये एप्लीकेशन को एक इविक्शन दावा मानते हुए। तो बेटा बेटी बहू कोई भी हो उनका प्रॉपर्टी से इविक्शन करने से हमको रोक सके, ठीक है। अभी मैटर पहुंच जाता है ऑनरेबल हाई कोर्ट के पास। Honourable Bombay high court honourable Supreme Court of India के कुछ डिसीजंस का सहारा ले करके सेम आर्ग्यूमेंट रखा जाता है, पर Bombay high court senior citizen के ऊपर ये टॉर्चर को देखते हुए तमाम एविडेंस और सबूतों को मद्देनजर रखते हुए ट्रायल कोर्ट का जो ऑर्डर है उसको समर्थन कर देते हैं और ये कहते हैं जहां पर senior citizen के ऊपर इस तरीके से टॉर्चर किया जा रहा है, मेंटली फिजिकली उन लोगों का हेल्थ एंड सेफ्टी थ्रेट में आ गया है, वहां पर इविक्शन करने से कोई नहीं रोक सकता है। Honourable Supreme Court of India doctor Ashwini Kumar versus Union of India and others 2019 के केस में इस चीज को ऑलरेडी स्थित कर चुके थे। विभिन्न तरीके का डायरेक्शन पास करके सीनियर सिटीजनों को प्रोटेक्ट करना ये कानून का पर्पस है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल गोल है, बेनिफिशियल लेजिस्लेशन है। इसको Supreme Court of India already इसको इंश्योर कर चुके थे। इस केस का सहारा यहाँ पर लिया गया क्योंकि senior citizen Act है एक बेनिफिशियल लेजिस्लेशन। इस कानून का पर्पस है, ऑब्जेक्ट है senior citizen का वेलफेयर करना, मेंटेनेंस का जो सारा का सारा मेथड है उसको इंश्योर करना। सो, आपको क्या लगता है आप किस तरीके से इस judgement का फायदा ले सकते हो? नंबर वन, अगर कोई भी प्रकार से आपको टॉर्चर किया जा रहा है, आपका जो बेसिक नीड है जिंदा रहने के लिए, जो बेसिक खाना, मकान, शेल्टर चाहिए होता है, मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए जो दवाई वगैरह चाहिए होता है, नहीं दिया जा रहा है तो, तो ये सेक्शन के अंदर एक ज़रूर एप्लीकेशन कोर्ट के सामने फाइल कर सकते हो। अगर आपके संपत्ति में इलीगली कब्जा बनाया गया है तो कोर्ट के पास जा करके एक इविक्शन दावा आप डाल सकते हो, धक्के मार करके निकलने के लिए कोर्ट के पास प्रेयर रख सकते हो। कोर्ट यहाँ पर और भी दुखद होकर के ये बताए, हमारे कंजर्वेटिव इंडियन फैमिली में एक बेटा को कदापि ये शोभा नहीं देता है कि अपने माता पिता को वो यहाँ पर ठग कह के बुला रहे हैं, ठग कह के संबोधित कर रहे हैं। ये कहते हुए माननीय बॉम्बे हाई कोर्ट पिटीशन को कर देते हैं डिसमिस और बेटा और बहू को इमीडिएटली घर से बाहर निकालने की ऑर्डर पास कर देते हैं। तो आपका क्या सोचना है इस judgement के बारे में, कमेंट सेक्शन पर लिख करके मुझे बताइए। Link is in the description, judgement detail में पढ़िए। इस वीडियो को एक लाइक करके, शेयर करके और भी लोगों तक पहुंचाने में मेरी मदद कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।